बड़ी खबर इस बीच लखनऊ से मिल रही है, जहाँ पर बार एसोसिएशन के महामंत्री जीतू यादव को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल आपको बता दें कि लखनऊ की सीजेएम कोर्ट में कुछ दिन पहले जिस तरह से बमबारी की गई थी, उसी के आरोप में गिरफ्तारी फिलहाल यहाँ पर बार एसोसिएशन के महामंत्री जीतू यादव की की गई है। कहा जा रहा है कि CCTV फुटेज देखी गई थी और उसी के आधार पर आरोपियों की तलाश अब भी जारी है, लेकिन उसी CCTV फुटेज के आधार पर बार एसोसिएशन के महामंत्री जीतू यादव को गिरफ्तार किया गया है। तो आपको बता दें, पुलिस का कहना है कि दहशत फैलाने की कोशिश यहाँ पर थी और इसी के लिए बमबाजी यहाँ पर की गई। तो आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही ये वाकया सामने आया था, गुरुवार का वाकया, जब CJM कोर्ट में बमबाजी हुई थी और तीन जिंदा बम यहाँ से बरामद हुए थे और ऐसे में जांच के लिए पुलिस जुटी हुई थी। गिरफ्तारी फिलहाल बार एसोसिएशन के महामंत्री जीतू यादव की कर ली गई है। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए गगन मिश्रा हमारे साथ, हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। गगन, क्या जो CCTV फुटेज देखी गई थी उसी के आधार पर यहाँ पर जीतू यादव की गिरफ्तारी की गई है और कितनी गिरफ्तारियां होनी बाकी है अभी? चलिए, लगता है कि संपर्क उनसे टूट गया है, एक बार फिर से कोशिश करेंगे उनसे संपर्क करने की। तो बड़ी खबर आपको बता दें कि गुरुवार को ये मामला जब सामने आया था, अचानक से लखनऊ के CJM कोर्ट में बमबाजी हुई थी और ऐसे में दहशत फैलाने की कोशिश की गई, ये कहना है पुलिस का। और गगन हमारे साथ, हमारे सहयोगी एक बार फिर से जुड़ गए हैं। गगन, क्या CCTV फुटेज के आधार पर ही गिरफ्तारी?
हाँ ग्यारह में बोलो।
गगन, आवाज मिल पा रही है आपको हमारी? चलो, लगता है कि तकनीकी खामी के चलते शायद गगन तक हमारी हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। लेकिन बड़ी खबर आपको बता दें लखनऊ से, जहां पर पहले से ही कहीं ना कहीं शक था कि शायद वकीलों के बीच में ही कुछ मतभेद हैं और चुनाव भी क्योंकि वहां पर जल्द होने वाले हैं कोर्ट में, तो ऐसे में उसको देखते हुए कुछ रंजिश बताई जा रही थी, आपसी रंजिश, और इसी के चलते ये मामला सामने आया है। लेकिन फिलहाल जांच जिस तरह से पुलिस कर रही है उसके तहत जीतू यादव, जो कि बार एसोसिएशन के महामंत्री हैं, उनको गिरफ्तारी हुई है। लेकिन अभी CCTV फुटेज को देखकर उसको आधार बनाकर कई और गिरफ्तारियां भी होनी बाकी है। तो दूसरे कुछ और आरोपी जिनकी तलाश जारी है। पुलिस का कहना है कि दहशत फैलाने के लिए ये बमबाजी वहां पर की गई थी। तो हंगामा यहां पर वकीलों का उस दौरान देखने को मिला रहा, मिल रहा था और उस दौरान सवाल उठाए जा रहे थे कि आखिरकार कौन है जो वकीलों को लेकर उस तरह से साजिशें रच रहा है, और फिलहाल बड़ी गिरफ्तारी इस पूरे मामले पर।